तुलाराशी वालो, नमस्कार मित्रों जैमादादी, शुआगत्य आप शभी का हमारे यूट्योब चानल में तुलाराशी वालो, प्यारे मित्रों कैसे हैं आप शभी? उमीद करते हैं, प्रभू सिर्डाम जी की आशिरवात से आप शभी बहुत अच्छे होंगी तुला राशी वालो, दोस्तों, जानकारी के लिए हम आप शभी को बता दी प्रमात्मा के घर से खुश्यों का पैगाम आया है जी हाँ, अगले 24 गंडे के अंदर तीन तीन बड़ी खुशकबरी मिलेगी आपकी राशी वालों को जी हाँ, खुशकबरी सुनकर अगर नासने ना लग जाओगे तब कहना क्योंकि खुशकबरी ही कुछ ऐसी है जी हाँ, तुला राशी वालो, मित्रों, जानकारी के लिए हम आप शभी को बता दी अगले 24 गंडे का समय आप के लिए सोने पे सुहागा रहने वाला है जी हाँ, मित्रों, मात्र अगले 24 गंडे का समय है इस अगले 24 गंडे के समयावधी में आप उन खुशियों को प्राप्त करने वाले ही जिन खुशकबरीयों के बारे में आपने कभी शपने में भी नहीं सोचा होगा जी हाँ, दोस्तों, जानकारे के लिए हम आप शभी को बिता दी भगवान का लिखा कोई नहीं मिटा शकता जी हाँ, मर्यादा पुशोतम प्रभूश्री राम जी आज आश्रवाद अगले 24 गंडे के भीतर तीन तीन बड़ी खुशकवरी आपके घर के देहलीस पर दस तक देंगी जी हाँ, दोस्तों, दोस्तों, जानकारे के लिए हम आप शभी को बिता दी जो महा विवकुफ होगा, वही इस वीडियो को नजर अंदास करेगा और जो इनसान समजदार होगा, होशियार इनसान होगा वो इनसान इस सुब समय का लाब उठाएगा जी हाँ, मेरे प्यारे मित्रों, जानकारे के लिए हम आप शभी को बता दी अगले 24 गंडे के अंदर आपकी जीवन को एक नई रोशने मिलेगी जी हाँ, आपकी जीवन को एक नई किरन मिलेगी क्योंकि दोस्तों, अगले 24 गंडे के अंदर शोने पे सुहागा होने बाला है मित्रों, जानकारे के लिए हम आप शभी को बता दी बहुत दिनों बाद ऐसी शुब घटना आपकी राशी वालों के जीवन में होने वाली है और इस शुब घटना शे आपकी पूरी जिन्दगी ही बदल जाएगी क्योंकि दोस्तों, आपकी राशी वालों के कुंडली में जितने भी नकारत्मक शक्तियां थी जितने भी बुरे ग्रह दोस्त थी, वो शबी आपकी कुंडली से हमेशा हमेशा के लिए गायब हो जोगी है जी हाँ दोस्तों, और अगले 24 घंटे के अंदर एक ऐसा शुब योग आपकी कुंडली में बनने वाली है जो कि दोस्तों, इस योग की वजह से आपको लाब ही लाब होगा आपको फाइदा ही फाइदा होगा जी हाँ मेरे प्यारे मित्रों, जानकारी के लिए हम आप शबी को बता दे ग्रहों का ऐसा शुब सन्योग आपकी जिन्दगी को खुशियों से भर देगी जी हाँ दोस्तों, आज की है शंपोन वीडियो ग्रह गोशर पर एवं आपके चंदर राशी पर आधाल पर दर्मान हुआ है जी हाँ, पोरिक कुंडिली विसलेशन करने के बाद उसके बाद यहाँ राशी फल तयार किये हैं इसलिए दोस्तों, आप अपना थोड़ा सा समय देकर इस वीडियो को शुरू शे लेकर अंद तक देखिएगा आपको लाभ ही लाभ होगा लेकिन उस्षे पहली शर प्रिथम मर्यादा पुर्शोतम प्रभू श्रीराम जी की जितने भी सच्चे भक्त हैं वीडियो को लाइक करकी नीचे कमेंट बॉक्ष में जै हनुमान जै श्रीराम लिखेगा उन्हें प्रभू श्रीराम जी के साथ साथ गुरू जी का भी आशिरवाद प्राप्त होगा तो आप जरूर लिखिएगा आईए दोस्तों बात करते हैं लेकिन उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं या फिर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो मेरे प्यारे मितनों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें शाथ ही बैल आइकन को प्रेश करके आल पर सेलेक्ट कर लें आईए बात करते हैं तो लाराशी बालो अगले 24 गंटे के अंदर एक शाथ तिन तिन बड़ी खुश्कपरी मिलेगी जी हा दोस्तों आज आपकी इनकम बढ़ेगी कारिक शित्र में अधिक से अधिक लाब होगा जी हां कर्जों से आज आपको मुक्ति मिलेगी गारी वाहन का शुक प्राप्त होगा आज आपके क्यारियर में सुधार होगा और नई जौब लगने की पूरी पूरी संभावना दिख रही है वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी देखिए विद्यार्थी जुनों के लिए समय बहुत ही अच्छा है पढ़ाई दिखाई में उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा मन लगेगा और सिक्षा से जुड़ी आज आपको कोई अच्छी खबर मिल सकती है लेकिन आज आप श्वास्थे का विसे दिहान लगे क्योंकि गलत फान खान के वजह से जो है पेट से सम्मंधित आपको कोई समस्या हो शकती है जी हाँ और वो आपको परिशान कर सकती है हाला कि जिवन साथी का सहयोग प्राप्त होगा जिवन साथी के साथ मधूर सम्बंद बने रहेंगी बिजनस के लेंद देन बहुत ही सावधानीशे करें ये आपके लिए बहतर होंगी इस्टाप के साथ कोई कहा सुनी हो शकता है इसलिए अपने गुशे पर नेंदर लखें मार्केट से सम्बंधित कारियों को शमय पर पूरा करने की कोशिश करें क्योंकि इसमें आपको विशे सलाब होगा देखी दोस्तों शितारे कहती हैं कि आज आप अपना अधिकार जताने के मोड में हैं जी हाँ, आप सबसे आगे रहकर अपना अधिकार जताना चाहती हैं। जी हाँ, इस बारे में साउधान रहें कि आपको अभिमानी ना समझा जाए। आप नोच चाहते हुए भी आपको परिसान कर जकती हैं। जी हाँ, दोस्तों, अगर आपको लगता भी है कि आप सब कुछ जानते हैं और सबसे बहतर कर जकती हैं, तब भी कारिक्षित्र में औरों का शहयोग लेने की कोशिश करें। ये आपके लिए बहतर होंगी। वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी। आप भावनात्मक र दिखाने के लिए करना चाहिए। लेकिन दोस्तों आपको यह सब करने से पहले मेडिटेशन करके अपनी शमता का कोई रास्ता जो है देना चाहिए। अगर आप मोड में हैं तो अपनी इस उर्जा का उप्योग अतिरिक्ट एक्सरसाइस करके भी कर सकती हैं। ये आपके लिए बहतर होंगी। वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी। यह समय आप यह समझ पाएंगे कि आपको जिल्दगी बिदाने के लिए किस तरह का पाटनर चाहिए। जी हाँ। आपने ठीक समझा है। आपको प्यार चाहिए और आप अब पैशों के लिए शादी नही करना चाहती है। जी हाँ दोस्तों आपको वो आदमी मिल चुका है और उशे देखते हैं आपकी भावनाव का जो है मचलना इस बात का सबूत है। अगर आपने आर्शक के बावजुद पैसा कमाने के लिए कोई परिशानी आती है तो अपने दिल की बात सुने। जी हाँ लोगों की बातों पर अभी आपको धियान नहीं देना है। अगर आप लोगों की बातों पर धियान देंगे तो दोस्तों आप अपने मनजिल से भटक शकती हैं। जी हाँ क्योंकि लोगों की बाते अधिकतर मनोवल गिराने वाली होती हैं। वो कभी नहीं चाहती हैं। आ आप अपने जीवन में आगे बढ़ें, आप अपने जीवन में तरक्की हाशिल करें, इसलिए दोस्तों सुनिए सब की करिए अपने मन की, जी हाँ, आज आप अपनी नौकरी से सम्मंदित अच्छी खवर प्राप्त कर सकती हैं, यह एक पदुन्ती, वेतन बृधी, एक नई जिम्मेदारी, एक नया जो है एक्षित अस्थान, एक अलग कमपनी से नौकरी या प्रस्ताव का परिवर्तन हो शकता है, आप कम समय में अपने आग को तयार रखें, जी हाँ, यह टेलीफॉन पर, यह संदेश के माध्यम से भी किया जा सकता है, जी हाँ लोस्तों, अपनी जो है सक्रिय रुख के बारे में, अपने नए नियोकता का शैकर्मी को अफगत कराईए, नई भुमिका की मांग की अनुरूप मांशिक रूपशे तयार रहें, यह आप के लिए बहतर रहेगा, जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दोस्तों, इस तरह के मौके, इस तरह के अवशर आपको बार बार नहीं मिलेंगे, जी हाँ दोस्तों, आप एक पदुन्ती या वेतन व्रिधी को प्राप्त करने के लिए शिडिया चड़ रहे हैं, जी हाँ, दुसरों को इसके बारे में बात करने से बचें, इससे अपने काम पर ध्यान केंद्रित रखें, आपका काम ही आ बहुत ही जादा शक्रिये ही, आपको नुक्षान करवा सकता है, जी हाँ, देखिए दोस्तों, आज का दिन शम्बंध सुधारने और पुराने गल्थ फेहमियों को एसपश टूप शे दूर करने के लिए एकदम उचित समय है, जी हाँ दोस्तों, आज आप किसी ऐसे वैक् उठे, अतीत और वर्तमान के रिष्टों का शंतुलन साधना आज के दिन का शब से बड़ा सुनाती पूनकारी होगा, जी हाँ, दोस्तों, देखिए दोस्तों, आज आप शक्रात्मक तरंगोशे भरपूर हैं, लेकिन इसे औरों के शाथ नौबाटी, लोग आपकी सलह का यही नियम है, फ्री में मिला हुआ चीजों का कोई भी किम्मत नहीं होता है, जी हाँ, दोस्तों, रशनात्मक उज्जा से भरे होने के बावजूद भी चुपसाब बैठे रहना आप के लिए तनाव का कारण बन शकता है, लेकिन इससे परिशान नौ हो, आपकी पहचान को कोई नुक्षान नहीं होगा, केवल इसमें देरी हो शकती है और ऐसी चणी खुश्यों के चकर में ना पड़े, जिनकी आपको बाद में काफी बड़ी किम्मत चुपानी पड़ सकती है, जी हाँ, दोस्तों, कोई भी काम आपको इस समय सोच समझ कर ही करना होगा, आपके ल दोस्तों, देखे दोस्तों, देखे दोस्तों, आज आपके जीमन में एक नई उर्जा का प्रवेश होगा, जी हाँ, दोस्तों, और आपको अचानक यहां लगने लगेगा कि जीमन में परिवारत तक कैरियर में शंतुलन बनाना काफी आसान हो गया है, जी हाँ, दोस्तों, आपकी शारी हिस्किसाहट आज दूर हो जाएं आप घर या कारिस्तल पर किसी करीबी की और सामजस की भावनाव में भी आज दूर कर पाएंगे, जी हाँ, दोस्तों, देखिए दोस्तों, शितारे कहती हैं कि एक परिवर्तन आज आपके कारिक्षित्र में आने का शंक्यत दे रहा है, जी हाँ, दोस्तों, आप अपनी आपके जीमन में कुछ न कुछ जरूर होगा एक ऐसी इस्थती होगी जिसको आप पशंद करेंगे और इन संभावनाओं का आप लंबे शमय से इंतजार भी कर रही थी इसलिए आपको इन अब्शनों का पूरा लाब उठाने की जरूरत है जी हा दोस्तों ताकि आपका केरिय उची जिसा में सलता रहे और आपके जीमन में कभी कोई परिशानी कभी कोई शंकट नो आए जी हा दोस्तों भागिये अभी आपका बहुत ही श्रात दे रही है आपको सभी कामों में सफलता मिलेगी जी हा दोस्तों अगर आज के दिन आप नए कारियों की शुरुबात कर तो वो भी कर सकती ही, माता पिता का आशिरवाद लेकर इन कारियों की शुरवाद बिलकुल कर सकती ही, आपको लाग होगा, जी हाँ दोस्तों, और आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा अपने बच्चों पर, जी हाँ, कुछ समय बच्चों के साथ समय वैतित करे, माता पित के साथ कुछ समय वैथित करें यह आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा और आपके शारे जोहत तनाव खत्म हो जाएंगे देखिए दोस्तों आज आपके सामने ऐसी इस्थतियां आशकती है जो आपको बिना सोचे समझे काम करने के लिए उक्षाई यह सही समय है जब यंत्रण में रखकर यूद अस्तर पर काम करना है अपने बच्चों या अपने भाई बेहनों के लिए सुरक्षात्मक रविया अपनाई आप बहुत अच्छी तरीके सी समाजिक गतिवीधियों में सामिन होंगी और यहां आपका बहुत अच्छा श्वागत भी होगा जी ह तन्मन से पूरे लगन से महनत करियेगा महनत का पूरा पूरा उचित परिणाम मिलेगा अगले 24 गंटे में यह बात बन सकती है जी हां दोस्तों बिरोजगार लोगों को रोजगार मिलने की संभावना है लेकिन जो रोग प्राइवेट नोकरी में है उन्हें प्रमोशन मिल की संभावना बहुत कम है और जो रोग शरकारी नोकरी में कारिया थें उन्हें एक अस्थान से दूसरे अस्थान के प्राप्ति हो शकती है जी हां दोस्तों इसलिए तयार रहिएगा और दोस्तों आने वाले अगले इन 24 गंटी में अगर आपके हाथ कोई मौका आता है तो आप उसे जी जान लगा दीजिएगा लेकिन उस मौके को हाथ से जाने नहीं दीजिएगा जी हां दोस्तों क्योंकि इस तरह के मौके बड़े ही नशीब वालों को मिलते हैं और बड़े ही भागी से मिलते हैं अगर एक बार सला गया तो वापश दोबारा लोट कर नहीं तो आपको बहुत ही खुशी मिलेगी और इससे भगवान सनी देव जी प्रसन होती हैं। जी हाँ दोस्तों जो लोग दूश्रों को मदद करती हैं उनके उपर भगवान सनी देव का शाया हमेशा रहता है और उनके जीवन में कभी कोई दुख कभी कोई तकलिफ नहीं आता है इसलिए दोस्तों थोड़ा सा समय और थोड़ा शापना कुछ दान पुन गरिबों में जरूर दें ये आपके लिए बहतर होंगे। देखिए दोस्तों आप बहुत ही आराम से संबावदित अस्थापित कर रहे हैं लेकिन कुछ लोग इसमें अर्जसन डाल सकती हैं। जी ह इसलिए बहतर है कि एक कदम पीछे रखें ताकि इसका अशर दूसरों पर हो। इस वीच आप अपने वैक्तिगत विकाश पर धियान दें और आने वाले अगले 24 घंटे तक आपको बिना मांगे किसी को भी शलहा नहीं देना है। जी हां। नहीं तो आपको बेवजह के ले स्याउश या भी दूर रहने का प्रियाश करें आपके रिवहतर होंगे। देखिए दोस्तों आने वाले अगले 24 घंटे में अनुभवी लोगों के साने धिमें आपको जीवन के प्रती कुछ बहतरिन अनुभव होंगी। जी हां दोस्तों मानशिक और अकाश्मिक दूप स शुकूर महसूस करेंगी। जी हां दोस्तों इस समय आर्थिक लाब की भी उचित संभावनाई बन रही है। कोई रुकी हुई पैमेंट मिलने की उमीद बन रही है। आपको थोड़ा शाप्रियास करनी है आपको लाब ही लाब होगा। विवसाइक अस्थल पर अभी किसी तरह कि बदलाव आपको जो है करना उचित नहीं है। दिक्कत आने पर अनुभवी लोगों शे मार्ग दर्सन लेना आपके लिए उचित रहेगा। कोई भी कारे करने से अधिकारियों की मदद आपको लेनी पड़ सकती है ताकि आपका कारे में कोई विग्न, कोई बाधा नहीं उत्पन होगी। जी हरोसनों इस समय फाइलिंड अथव निवे सम्मंधित कोई भी लिया गया निरनाई शक्रात्मक रहेगा। काफी समेशे जो है प्रतिक्षित सुब समाचार मिलने से मन में शुकुन और राहत रहेगी। बड़े वोजर्गों की आशिरबात तथा मार्ग दर्शन पर जरूर अमल करें कि आपके लिए बहतर होंगे। जी हरोसनों लेकिन धियान रखियेगा व्यार्थ की गतिवीधियों में अपना शमय और पैसा नश्ट ना करें। अपनी उर्जा का शक्रात्मक उपयोग करें। ये समय वर्तमान वाता वरन की बजह से जो है नेगेटिविटी अपने उपर हावी नोहने दें। किसी भी प्रकार का रिश्क लेना अभी आपके नुक्षान का कारण बन शकता है। जी हाँ इसलिए आपको रिश्की बाले कारियों से दूरी बना कर रखना हैं आपके लिए उच्छी तरहेगा। जी हाँ रोसनो अपनी व्यवशाई की उजनाओं तदह कारी प्रनालिक को शिक्रेट ही रखें ये आपके लिए वहतर होंगे। कम्प्यूटर तदह मेडिया से जुड़े व्यवशाई में एक नए अवशर मिलेंगे। नौकरी में परस्तिया अनुकुल बन रही है। सभी जो है करमशारि का आपशी सहयोग सामनजस्ट पून रहेगा। परिवार में शुक्षान्ती बनी रहेगी। मित्रों तदह सम्मंधियों के शाद मेल मुलाकात शब को खुशी प्रदान करेगी। जी हाँ दोस्तों। लेकिन वर्दमान के मोशम के नकरात्मों परभाव से बसने के लिए अ अपना घान पान और दिन सर्या एकदम ववस्थित रखें ये आपके रिवहतर होंगे। जी हाँ दोस्तों। आपके लिए जो समय होंगे यह समय दामपत्ति शंमंधों में मधूरता बनी रहेगी। परिवार में भी खुश्णुमा और सूखा दवाता बरण बना रहेगा कमजोर और ठकान महशुष करेंगे। स्वास्ते के प्रति लापरवाही ना करें। पानी की मात्रा अधिक शे अधिक रखें। और प्रवर्ती चीजों का अधिक से अधिक जो है शेवन करें। ये आपके स्वास्ते के लिए बहतर होगा। आने वाले गरिट 24 घंटी विभ की बुद्धी मता तथा प्रिवारिक सोच से भी लाव के नई श्रोत मिलेंगे। जी हां रोसनों। कभी-कभी व्यतिगत रूपशे खुद को अकेना महसूस करेंगे। खुद को व्यस्त रखना इसका उचित इलाज है। कभी-कभी गलत वहमियों की वजह से भाई-बेहन के शंबंधों में दूरियां आ शकती है। इतना ध्यान रखिएगा कोई भी ऐसी बानिक का प्रियोंग ना करें जिस एक दुश्री को बुरा लगे। जी हां परिवारिक व्यस्तिता को लेकर जो है बैतर बनाने के लिए आपके प्रयास बहुत ही जरूरी है। जी हां दोस में अभी बदलाव के लिए प्रयास चलत रहें या आपके लिए बहतर होंगे। लव लाइफ को लेकर बात करें तो यह समय अपनी परिवारिक जो है ब्यस्तिता को उसीत बना कर रखें। विवाहतर संबंधों की शंभावना से दूर रहने का प्रयास करें तो आपके एडिटेशन, ध्यान आधी जैसे क्रियाओं में लगाएं या किस स्वासे के लिए एकदम उचीत होंगी। शितारे कहती हैं आज का दिन आप से बहुत सारी उपक्षाई रहेंगी। आज अपनी वर्तमान घर या नौकरी में बदलाव का फैसला ले सकती हैं। जी हां दोस इस बात का ध्यान आप ही को रखना पड़ेगा। इसके उपरांत कशम कश में ना रहें बदलाव होना बहुत अच्छा रहेगा। जी हां आपको किसी ऐसे आजमी शे बात करकी और परत्यासित साहता मिल सकती है जो चुपसाप आपकी भलाईत साहता रहा है। देखिए दो समय वैतित करें। अपने माता-पिता के शाद अपने बच्चों के साथ समय वैतित करें। एक बार जब आप सब चीजों को और बातों को दोहरे अर्थ ढुनने में खुद को रोकना सिख पाएंगे तो आपको मालूम होगा कि आपका संबन बहुत मजबूत है। देखिए ऐसा बहुत अच्छे से करेंगे। जी हाँ, जीवन की चुनोतियों से निपटने के लिए आप अपने कोशनों को निखारने और अपनी शुपी हुई प्रतिभाग को बाहर लाने के प्रयाशों में जुड़े हुई हैं। जी हाँ, आपका सफर मुश्किल हो सकता है, लेकि आप इसका हर एक पल का आनद लेंगे और आपको मजाएगा। जी हाँ, इसलिए आपको डटकर प्रयाशों में लगे रहना है, तब तक जब तक आपको शफलता नहीं मिलती है। जी हाँ, लोग आपको गलत बात सुनाएंगे, गलत रास्ते दिखाएंगे, अगर आप अप अपने रास्तों से भटक गएं, तो फिर आप अपने मंजिल को कभी नहीं पापाएंगे, जिसकी आप शपना देखती हैं। जी हाँ, दोस्तों, वो सपना अब आपका पूरा होने का वक्त आ चुका है, लेकिन आपको प्रयाश निरंतर करते रहना है। जी हाँ, वहीं दो आपकी लव लाइफ में काफी हस्थेप कर सकता है, और जो है गंभिर गलत पहमिया पैदा कर सकता है। आपको अपने और अपने पार्टनर की भी भावनाओं का विस्वाश करना शिकना होगा। जी हाँ, दूसरों की बातों पर अधिक धियान देने की वजाए, अपनी भा आउनाओं पर अधिक धियान दें। जी हाँ, देखिए दोस्तों, आपको जो प्रोफेशनल मुद्दे परिशान करती हैं, उनके बारे में भी अपने पार्टनर से भी बात करना शाहिए, उनका समाधान आपको जरूर मिलेगा। आज का दिन शट्टा उधमों के लिए सब से उपयुक्त समय है। जी हाँ, आप एक लोट्टी टिकट या कमपनियों या सेयर निवेश करने से धन वृद्धी का एक उच्च मौका है। आपको किसी एक से अच्छा सुझाव मिल सकता है। और अगर आप उसे समय रहते, शमय पर पूरा करते हैं, तो आप अपनी आय बढ़ा शक्ती हैं। जी हाँ, आज का दिन आप के लिए सांति पूर रहेगा। जी हाँ, और आप हर एक पल का आनन्द लेंगे और आप मज़े से आपका दिन वैतित होगा। क्योंकि ग्रह गोचर अभी बहुत ही अनुकुल है, आपको लाभी लाभ देखने को मिलेगा। लेकिन आज आप बोलने में शाओधनी रखें। सोच समझ कर ही बोलें तो आप के लिए बहतर रहेगा। क्योंकि दोस्तों बात बात में आकर आप अपने दिल की बात बता देते हीं, जो कि आगे चल कर आप ही को परिशानी होती है। आप जिसे अपना करीबी समझती हैं, वो आपकी गुप्त बातों को उजागर कर जकता है। जी हाँ दोस्तों, जिसे आप अपना समझती हैं, वही आपको देरे देरे दोखा दे रही है, वही आपको बरबाद कर रही है। इसलिए दोस्तों, बोलने से पहले दोबारा शोच लें, अपनी बात का विशय अपने और सामने वाले तक ही शिमित रखें। जी हाँ, किसी तीसरे के बारे में बात करने से आज आप बचें नहीं तो दिक्कत होगा। किसी दुसरे सहर की यात्रा और उनके दोरान किशी पुराने दोस्त से मुलाकात की संभावना पुराने पनों को याद करेंगी। जी हाँ द आज आपका दृष्टी कौन किसी महत्मूर्ट चीज की और बिलकुल सही रहेगा। जी हाँ दोस्तों आपके फैशले कप्रभाव, आपकी मानचिक चक्ति, औरों के लिए इर्ष्या का कारण बन शक्ति है। वहीं दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी, आपके प्रेम शं पर कुछ समय से ये आपके रिस्तों में आपको बहुत परिशान कर सकती है। ये आपके शंचार और आपसी वारतलाब की कमी के कारण हुआ है। इस इस्तिसी से निपटने के लिए आपको काफी ज्यादा जो है मात्रा धहर की आवशक्ता होगी। अगर आप इस रिस्तों क बचाना चाहते हैं तो आपको थोड़ा सा जोकना पड़ेगा। जी हाँ दोस्तों। वही दोस्तों आपके लिए जो समय होंगी आपके केरियर और धनडाशी फल के लिए जो समय होंगी। आज का दिन अपने वेवशाइक और वेतिय गतिवेदियों में बदलाव लाने का दिन है। इसलिए अगर आप कुछ इस तरह की काफी योदना है तो अपने आपको तनाव मुक्त रखें। आप अपना दृष्टी कौन प्रभाव ढंगशी सिर्ट समंधों तक समक्ष रखे पाने में शमर्थ रहेंगे। जी हाँ दोस्तों। ये अपने नियुकताशी आज आपके घर में खुश्यां दस्तक देने वाली है। नए महमान आज आपके घर आशकती हैं जिससे आपका धन खर्च होगा। और उशी में आज आप ब्यस्त रहेंगी। आपका देनिक दिन सरया अती उत्तम रहेगा। दोपहर के बाद आज आप नए कारियों के शुर बात कर सकती हैं। और शब से इंपोर्टेन और जरूरी बात हैं कि आज आपके बड़े भाई के सहयोग से कोई महत्मुर कारिक पूरा हो शकता है। जिससे आपके घर के शवी सदस्य काफी खुस नजर आएंगी। आज आपके कैरियर में शुधार होने की उम्मिद नजर आ रही है। लेकिन दोस्तों आज आपके अंदर एहम की भावना उत्पन हो शकती है जिससे आपको बसना चाहिए। देखिए दोस्तों वर्तमान गरह स्थति आपके लिए बहदरिन प्रस्थति बना रही है। जी हां अपने अंदर छुपी हुई प्रतिभा को पहचाने औ दोस्तों लेकिन दोस्तों धिहान देने वाली बात यहां है कि योजनाओं को तुरंत कर्यानवित करने का प्रहाश करें। जी हां आने वाले अगले 24 घंटी में अगर कोई मौका आपके हाथ आता है तो उसे जाने मद दिजिएगा। जी हां दोस्तों क्योंकि ज्यादा रहाई पर ही ध्यान लगाएं तो आपके लिए बहतर रहेंगी। जी हां और यह समय व्यवसाई अस्थल पर कारी प्रणारी में कुछ बदलाव लाने की आवशक्ता है। शाथी अश्टाप और करमशारियों पर भी कड़ी नजर रखें हाला कि रूकी हुई पैमेंट आने आपको ही संभालनी होगी। प्रेम शंबंधों के मामलों में लखी रहेंगी। आज के दिन आपके लिए बहुत ही उत्तम शमय है। कोई भी नर्नाई लेते शमय खुद पर ही विश्वास रखें। इससे आप सुचार रूपशे अपने कारियों को अंजाम दे आज का दिन अपने महतों कांग्शाओं को पूरा करने का समय है। पूरे मनोयोक्षे अपने कारियों के प्रती शमर्पित रहें तो आपके लिए बहतर होंगी। यह समय अपनी लवलाइप से जुड़े किसी भी गतिवीधी में दुसरे का हज्शेप ना होने दे। अगर क कोई कोट के सम्मंधित मामला चल रहा है तो आज उशको गंभी रूप से सुचारू रहेंगे और विद्धिहार्थी तुधा युवा वर्ग अपने केरियर और पढ़ाई को लेकर जाला सगद रहने की जरूवत है। इसके उपरांद आपके लिए जोश समय होंगी, आपक मार्केडिंग सम्मंधिक गतिवीधियों को और अधिक समझने में समय लगाएं, ये आपके लिए बहतर होंगी। वहीं दोस्तों आपके लिए जो शमय होंगे, आपके दिन चर्या के लिए जो शमय होंगी। यह शमी अपने काम तैस समय पर पूरा करने की कोशिश करें। इससे आप अपनी कारि प्रणाली को बहतर मना पाएंगी। जी हा दोस्तों आप अपने अंदर बहुत अधिक उज़ाव आत्मिश्वाश का अनुभव करेंगी। और अपने कारियों को बहतरिन तरीके से रूप देने की भी सक्षम रहेंगी। वहीं दोस्तों अपनी महनत के परिनाम विलंब से मिलने के शिंता ना करें तो था उचित समय का इंतिजार करें। जब आपका समय आएगा तब आपको बोला कर देगा। जी हा रोस्तों महनत करते रहिए फल के चिंता ना करें। क्योंकि जब आपका समय आएगा भगवान सनी देब जी आपको बोला कर इंपोर्ट एक्षपोर्ट के बिजनस में फायदे मंद इस्ततिया बनी हुई है शिर्प सही शमय पर शही निर्णय लेने की जरूरत है जी हां दोस्तों क्योंकि ग्रह गोजर अभी आपकी अनुकुल है भागे भी आपका शाथ दे रही है अगर आप शही समय पर शही कारी कर लेंगे तो शफलता शीदे सीदे आपकी चौकर जुमेगी जी हां दोस्तों बिजनस से मंधित कोई नया प्रियोग करने जा रहे हैं तो उसके बारी में पहले से अच्छी तरह से जांस परताल करने आपके लिए बैतर होंगी नौकरी पैशालोग दस्तावेजों को शम्हा की वजह से दोरियां आशकती है इसलिए दोस्तों अभी आपको एक दुसरे को शाथ लेकर जलने की कोशिश करनी होंगी और छोड़ी मोड़ी बातों को नजर अंदाश करनी होंगी यही आपके लिए बहतर होंगी आने वाले अगले 24 घंटे अपने शेहत का भी ध्यान रख करें यह आपके स्वास्थे के लिए बहतर होंगी दोस्तों अगर जानकारियां आपको अच्छी लगी तो वीडियो को एक प्यारा सा लाइक जरूर करें और अगर आप हमारे इस यूट्योब चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर ले शाथ ही बैल आइकन को प्रेश करके आल पर सेलेक्ट कर ले दोस्तों अभी के लिए इतना ही मिलेंगे फिर अगले वीडियो में अपना किम्ती वक्त देने के लिए और इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद दिन आपका शुब हो मंगल मैं